मेरे प्यारे देश स्वास्यों नमस्कार हर मन की बात से पहले देश के हर कौने से हर आयूवर्ग के लोगों से मन की बात को लेकर के धेर सारे सुझाव आते हैं आकाश्वानी पर आते हैं नरेंद्र मोधी एप पर आते हैं माय गौग के माध्यम से आते हैं फोन की द्वारा आते हैं रेकोडेड मेसेज की द्वारा आते हैं और जब कभी कभी मैं उसे समय निकाल करके देखता हूँ मेरे लिए एक सुख़द अनुहोग होता है इतनी विविदताओं से भरी भी जानकारिया मिलती हैं देश के हर कौने में शक्तियों का अंबार पड़ा है साधक की तरह समाज में खपे हुए लोगों का अंगिनत योगदान दूसरी तरफ शायद सरकार की नजर भी नहीं जाती होगी ऐसी समस्याओं का भी अंबार नजर आता है शायद व्यवस्था भी आदी हो गई होगी लोग भी आदी हो गए होंगे और मैंने पाया है कि बच्चों की जिग्यासाएं गिवाओं की महत्पकाक्षाएं बड़ों के अनुभाव का निचोड़ भाती-भाती की बाते सामने आती हैं हर बार जितने इंपूट्स मन की बात के लिए आते हैं सरकार में उसका डीटेल अनुभाव के हैं सुझाओं किस प्रकार के हैं शिकायते क्या है लोगों क्या नुभाव क्या है आम तोर पर देखा गया है कि मनुष्य का स्वभाव होता है दूसरे को सलहा देने का ट्रेन में बस में जाते हो और किसी को खासी आगई तो दुरत दूसरा के कहा ऐसा करो सलहा देना सुझाओं देना यह जैसे मानो हमारी यह सभाव में है शुरू में मन की बात को लेकर के सभी जब सुझाओं आते थे सलहा के शब्द सुनाई देते थे पढ़ने को मिलते थे तो हमारी टीम को भी यही लगता था कि यह बहुत सारे लोग को शायद आदत होगी लेकिन हमने जारा बारी की से देखने की कोशिश की मैं सचमुच में इतना भाव विभोर हो गया ज्य जादातर सुझाओं देने वाले लोग वो हैं मुझ तक पहुंचने का प्रयास करने वाले लोग वो हैं जो सचमुच में अपने जीवन में कुछन कुछ करते हैं कुछ अच्छा हो उस पर वह अपनी बुद्धी शक्ति सामार्थ परिस्तिति के अनुसार प्रयत्न रथ है और यह चीज़े जब ध्यान में आई तो मुझे लगा कि यह सुझाओं सामान्य नहीं है यह अनुभाव के निचोड से निकले हुए हैं कुछ लोग सुझाओं इसलिए भी देते हैं कि उनको लगता है कि अगर यही विचार जहां काम कर रहे हैं वह विचार अगर और आते मेरी दृष्टी से अत्यंत सकारात्मक है मैं सबसे पहले तो अधिक्तम सुझाओं जो की कर्मयोगियों के हैं समाज के लिए कुछ न कुछ कर गुजरने वाले लोगों के हैं मैं उनके पती आभार व्यक्त करता हूं इतना ही नहीं मैं किसी बात को जब मैं उलेक करता ह तो ऐसी ऐसी चीज़े ध्यान में आती हैं तो बड़ा ही आनंद होता है पिछली बार मन की बात मैं कुछ लोगों ने मुझे सुझाव दिया था फूड वेस्ट हो रहा है उसके सबन में खिंता जताई थी और मैंने उलेक किया और जब उलेक किया तो उसके बात नरेंद देश्ट को बचाने के लिए क्या क्या प्रयोग किये मैंने भी कभी सोचा नहीं था कि हमारे देश में खासकर कि युवा पीडी लंबे अर्से से काम को कर रही है कुछ सामाजिक संस्थाएं करती है तो हम कई वर्सों से जानते आये हैं लेकिन मेरे देश के युवा इसमें लगे हुए हैं यह तो मुझे बात में पता चला कईयोंने मुझे वीडियोज भेजे हैं कई स्ताने जा रोटी बैंक चल रही है लोग रोटी बैंक में अपने हां से रोटी जमा करवाते हैं सब्जी जमा करवाते हैं और जो नीडी लोग हैं वहां से प्राप्तिव कर लेत हैं देने वाले को भी संतोस होता है लेने वाले को भी कभी नीचा नहीं देखना पड़ता है समाज के सहयोग से कैसे काम होते हैं इसका उधारण है आज अप्रिल महिना पूर्ण हो रहा है आखरे दिवस हैं एक मई को गुजरात और महराष्टर का स्थापना दिवस हैं इस अवसर पर दोनों राज्यों के नागरिकों को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुब कामना हैं दोनों राज्यों ने विकास की नई-ने उचाईयों को पार करने का लगातार प्रहास किया हैं देश की उन्नति में योगदान दिया हैं और दोनों राज्यों में महापुरुशों की अविरत स्रिंखला और समाज के हरक्षेत्र में उनका जीवन हमें प्रेना देता रहता है और इन महापुरुशों को याद करते हुए राज्य के स्थापना दिवस पर 2022 आज हदी के 75 साल हम अपने राज्य को अपने देश को अपने समाज को अपने नगर को अपने परिवार को कहां पहुंचाएंगे इसका संकल्प लिना चाहिए उस संकल्प को सिद्ध करने के लिए योजना बनानी चाहिए और सभी नागरिकों के सहीयोग से आगे बढ़ना चाहिए मेरी इन दोनों राज्य को बहुत बहुत शुब कामना हैं एक जमाना था जब क्लाइमेट चेंज एकडेमिक वर्ल्ड का विश्य रहता रहा सेमिनार का विश्य रहता था लेकिन आज हम ल खेल के सारे नियम बदल दिये हैं हमारे देश में मई जून में जो गर्मी होती है वो इस बार मार्श अप्रिल में अनुभाव करना कि नौबत आ गई और मुझे मन की बात पर जब मैं लोगों के सुझाव ले रहा था तो ज्यादा तर सुझाव इन गर्मी के समय में क्या क करना चाहिए उस पर लोगों ने मुझे दिये हैं वैसे सारी बाते प्रचली था है नया नहीं होता है लेकिन फिर पिस समय पर उसका पुनस्मरण बहुत काम आता है कोई सिर्मान प्रशांद कुमार मिश्ट्र टी एस कार्तिक ऐसे अनेग मित्रों ने पक्षियों की चिंता की है उन्होंने कहा कि बालकनी में चट पे पानी रखना चाहिए और मैंने देखा है कि परिवार के छोटे-छोटे बालक इस बात को बख्खु भी करते हैं एक बार उनको ध्यान में आजाये कि पानी क्यों भरना चाहिए तो दीन में दस बार देखने जाते हैं कि जो बरतन रखाय उसमें पानी है नहीं है और देखते रहते हैं कि पक्षि आये कि नहीं आए हमें तो लगता है कि एक खेल चल रहा है लेकिन सच मुझ में बालक मन में यह एक नई आनंद के अनुफुदी कराता है कुछ दिन पहले मुझे गुजरात से स्रीमान जगत भाई ने अपनी किताब भीजी सेव दस पैरोज और जिसमें उन्होंने गवरया के संख्या जो कम हो रही है उसकी चिंता तो किये लेकिन स्वयम ने मिशन मोड में उसके सवरक्ष है हमारे देश में तो पशूपक्षी प्रकृती उसके साथ सहजीविन की बात उस रंगे से हम रंगे हुए हैं लेकिन फिर भी यह आवशक है कि सामुईक रूप से ऐसे प्रयासों को बल देना चाहिए जिम्म गुजरात में मुख्यमंत्री था तो दावदी बहरा समाज के धर्मगुरू सेयदना साब को सो साल हुए थे वे एक सो तीन साल तक जिवीत रहे थे और उनके सो साल निमित बहरा समाज ने बुरहानी फांडेशन के दवारा इस पैरो को बचाने के लिए बहुत बड़ा भ्यान चलाया था इसका शुभारम करने का मुझे आउसर मिला था करीब बावन हजार बर्ड फिडर्स उन्होंने दुनिया के कौने कौने में वित्रित किये थे ग्रीज बूग ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड में भी उसको स्थान मिला था कभी कभी हम इतनी वस्त होते हैं तो अख़बार देने वाला दूद देने वाला सबजी देने वाला पोस्ट मैं कोई भी हमारे घर के दरवाजे से आता है लिए हम भूल जाते हैं कि गर्मी के दिन है जरा पहले उसको पानी का तो पूछें नवजवान दोस्तों कुछ बात माबाब भी बड़े एक रक्षात्मक अवस्ता में ही उनको लालन पालन करते हैं कुछ दुस्तरे एक्स्टिम भी होते हैं लेकिन ज्यादा तर कमफर्ट जोन वाला नजर आता है अब परिशाय समाप्त हो चुकी है वेकेशन का मजा लेने के लिए योजना बन चुकी होगी समर वेकेशन दर्मिया होने के बाद भी जरा अच्छा लगता है लिकिन मैं एक मित्र के रूप में आपका वेकेशन कैसा जाए कुछ बाते करना चाहता हूँ मुझे विश्वास है कुछ लोग जुरूर प्रवुक करेंगे और मुझे बताएंगे भी क्या आप वेकेशन के इस समय का उप्योग मैं तीन सुझाव देता हूँ उसमें से तीनों करें तो बहुत अच्छी बात है लेकिन तीन में से एक करने का प्रयास करें ये देखे कि कि देखा है नसोचा है ना जानते हैं फिर वहां जाने का मन करता है और चले जाएं रिदिशाय में से नी유 एक्सपरेंसिच सीज कभी कभार किसी चीज को टीवी पर देख रां किताब में पढ़ना या परीचीतों से सुनना और उसी चीज को स्वयम अनुभव करना तो दोनों में आस्मान जमन का अंतर होता है मैं आपसे आग्रह करूँगा इस वैकेशन में जहां भी आपकी जिग्यासा है उसे जानने के लिए कोशिश कीजिए नया एक्सपरिमेंट कीजिए एक्सपरिमेंट पोजिटिव हो थोड़ा कमफोर्ट जोन से भाहर ले जाने वाला हो हम मध्यमबर्गे परिवार के हैं सुखी परिवार के हैं क्या दोस्तों कभी बन करता है कि रीजर वशन किये बिना रेलवे के सेकंड क्लास में टिकट ले करके चड़ जाए कम से कम 24 गंटे की सफर करें क्या अनुभव आता है उन पैसेंजरों की बाती क्या है वो स्टेशन पर उतर क्या करते है शायद साल भर में जो सिख नहीं पाते हैं उस 24 गंटे की विधाव ड्रिजेसन वाली भीड़ भाड़ वाली ट्रेन में सोने को भी न मिले खड़े खड़े जाना पड़े कभी तो अनुभव कीजिए महीनी किया तो बार बार करें कात बार तो करिए शाम का समय हो अपना फुटबॉल ले करके वॉलिबॉल ले करके या कोई भी खेल कुट का साधन ले करके तदन गरीब बस्ते में चले जाए उन गरीब बानकों के साथ खुद खेलिए आप देखिए शाहिद जिन्दिगी में खेल का आनंद पहले कभी नहीं मिला होगा ऐसा समाज में इस प्रकार की जिन्द की गुजानने वाले बच्चों को जब आपके साथ खेलने का आउसर मिलेगा आपने सोचा है उनकी जीवन में कितना बड़ाव आएगा और मैं विश्वास करता हूं एक बार जाएंगे बार बार जाने का मन कर जाएगा यह अनुभव आप आप तो गुगूल गूरू से जुड़े हुए हैं उसके पर ढूंड़िये किसी ऐसे और नाशन के साथ पंदरा दिन बिस दिन के लिए जूड़ जाएए चले जाएए जंगलों में चले जाएगे कभी-कभी बहुत समर कैम्प लगते हैं परस्टाइटी डेवलप्मेंट क कॉर्स किया हो आप बिना पैसे लिए समाच के उनकों के पास पहुंचे जिनको ऐसा आउसर नहीं है और जो आपने सिखा हैं उनको सिखायें कैसे किया जा सकते आप उनको सिखा सकते हैं मुझे इस बात की भी चिंता सता रही है कि टेक्नलोजी दूरियां कम करने के लिए आई टेक्नलोजी सीमाएं समाप्त करने के लिए लेकिन उसका दुश्प्रणा में यह हुआ है यह कहलो हें कि एक ही घर में च्छे लोग दूरियां इतनी हो कि कंपना ही नहीं कर सकते क्यों हर कूझ टेक्नलोजी से कहीं और बीजी हो गया है सामोहिक का भी एक समस्कार है सामोहिक है कि शक्ती है दूसरा मैंने कहा कि स्कील कि आपका मन नहीं करता है कि आप कुछ नया सिखें आज परधा का यूग है एक्जामिनेशन में इतने डूबी हुए रहते हैं उत्तम से उत्तम अंक पाने के लिए खब जाते हैं खो जाते हैं वेकेशन में भी कोई कोचिंग लगा रहता है अगली एक्जाम की चिंता रहती हैं कभी कभी डर लगता है कि रॉबोट तो नहीं हो रही हमारी वापीडी मशीन की तरह जिंद्गी नहीं गुजार रही है दोस्तों जीवन में बहुत कुछ बनने के सपने अच्छी बात है कु हुमन एलिमेंट है वो तो कहीं कुंठित नहीं हो रहा है हम मान भी गुणों से कहीं दूर तो नहीं चले जा रहे हैं स्कील डेवलोप्मेंट में इस पहलू पर थोड़ा बल दिया जा सकता है क्या टेक्नोलोजी से दूर खुद के साथ समय गुजारने का प्रयास संगीत का कोई वाग्या सिख रहे हैं कोई नई भाशा के बांच्-पचाइब के रहे हैं तमील हो तेलिग बांगला हो मल्यालभ व्यराधी और यह हो मराटीandır पंजाबी Niye और नजर करें हमारे अगल बगल में कोई सिखाने माला मिल सकता है कि स्विमिंग नहीं आता तो स्विमिंग सिखें करें बहले उत्तम ड्राइंग नहीं आएगा कुछ तो कागज सिखने का मन करता है कि आप साइकल तो चला लेते लेकिन त्री विलेर वाली साइकल जो लोगों को लेकर के जाते कभी चलाने कोशिश किया आप देखें यह सारे नए प्रयोग स्कील ऐसी हैं आपको आनंद भी देगी और जीवन को एक दारे में जो बात दिया है ना उससे कुछ करिए दोस्तों जिंदगी बनाने का यही तो अफसर होता है और आप सोचते होंगे कि सारी एक समाप्त हो जाए केरियर के नए पड़ाव पर जाओंगा तब सिखूंगा तो तो मोका नहीं आएगा फिर आप दूसरी जेंजर पर पड़ जाएंगे मैं आप से कहूंग अगर आपको जादू सिखने की शौक हो है तो तास्के पत्तों की जादू सिख्ये अपने यार दोस्तों को जादू दिखाते रही है कुछ ने कुछ ऐसी चीज़ें जो आप नहीं जानते हैं उसको जानने का प्रयास कीजिए उससे आपको जरूर लाब होगा आपकी भीतर कि मानविय शक्तियों को जेतना मिलेगी विकास के लिए बहुत अच्छा आउसर बनेगा मैं अपने अनुभव से कहता हूं दुनिया को देखने से जितना सीखने समझने को मिलता है जिसके हम कल पना नहीं कर सकते हैं नईने स्थान नईने शहर नईने नगर नईने गाउं नए नए इलाके लेकिन जाने से पहले कहां जा रहे उसका अभ्यास और जाकर के एक जिग्यासू की तरह उसे देखना समझना लोगों से चर्चा करना उनसे पूछना यह अगर प्रयास किया तो उस देखने का आनन कुछ और होगा आप जुरूर कोशिश कीजिए और कीजिए ट्राविलिंग जादा न करें एक स्थान पर जाकर के तीन दिन चार दिल लगाईए फिर दूसरे स्थान पर जाईए वहां तीन चार दिल लगाईए इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मैं चाहूंगा और यह भी सही है कि आप जब जा रहे हैं तो मुझे इंक्रेडिबल इंडिया इसका उप्योग करके अपने इन अनुभ़ों को शैर कीजिए दोस्तों इस बार भारत सरकार ने भी आपके लिए बड़ा अच्छा आउसर दिया है नई पीडी तो नगत से करिब कर मुक्त ही हो रही है उसके कैश की जरूत नहीं है वह डिजिटल अगर भी मैड जो कि आप डाउनलोड करते होंगे आप उप्योग भी करते होंगे लेकिन किसी और को रिफर करें किसी और को जोड़ें और वो नया वक्ति के तीन ट्रंजिक्षन करें आर्थिक कारोबार तीन बार करें तो इस काम करने के लिए आपको दस रुपी की कमाई ह होती हैं आपके खाते में सरकार की तरफ से 10 रुपिया जमा हो जाएगा अगर दिन में आपने 20 लोगों से करवा लिया तो आप शाम होते होते 200 कमा लेंगे व्यापारियों को भी कमाई हो सकती है विध्यारतियों को हमारे देश में वी आईपी कल्चर के प्रती एक नफ्रत का महोल है लेकिन यह इतना गहरा है कि मुझे अभी-अभी अनुभा हुआ जब सरकार ने ताइक कर दिया कि अब हिंदुस्तान में कितना ही बड़ा व्यक्ति क्यों नहों वह अपनी गाड़ी पर लाल बत्ति लगा कर के नहीं गुमेगा वो एक प्रकार से वी आईपी कल्चर का सिंबॉल बन गया था लेकिन अनुभाव यह कहता था कि लाल बत्ति तो वेहिकल पर लगती थी गाड़ी पर लगती थी लेकिन धीरे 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 वो दिमाग में गुज जाती थी और दिमागी तोर पर वी है वो निकल गई होगी मुझे बड़ा इंट्रेस्टिंग एक फॉन कॉल आया खैर उस फॉन में उन्हों ने आशंका भी व्यक्तिक की हैं लेकिन से में इतना अंदाज आता है इस फॉन कॉल से कि सामान ने मान विए चीज़े पसंद नहीं करता है उसे दुरी महसूस होती है कि आज मेरा टाइम भी उतना ही जरूरी है मुझे ट्राफिक जाम में नहीं पसना है और मुझे किसी के लिए रुखना भी नहीं है तो मैं आपको दिल से बहुत धन्यवाद देना चाहती हूं इस डिसिजिन के लिए और यह जो आपने स्वच भारत अभ्यान चलाया है इसम हमारी रोडों से वी आएपी की दादागीरी भी साफ हो रही है तो उसलिए धन्यवाद सरकारी निरने से लालबत्ति का जाना वो तो एक व्यवस्ता का हिस्सा है लेकिन मन से भी हमें प्रैत्न पुरवक इसे निकालना है हम सब मिलकर के जागरिक प्रयास करेंगे तो निकल सकता है न्यू इंडिया का हमारा कंशेप यही है कि देश में वी आएपी की जगा पर एपी आई का महत्म बढ़े है और जब मैं वी आएपी के स्थान पर एपी आई कह रहा हूं तो मेरा भाव स्पष्ट है एवरी पर्सन इज इंपॉर्टन रह व्यक्ति का महत्व है हर व सवासो करोड़ देश्वासियों का महत्म हम स्विकार करें सवासो करोड़ देश्वासियों का महत्म ही स्विकार करें तो महान सपनों को पूरा करने के लिए कितनी बड़ी शक्ति एक जूठ हो जाएगी हम सबने मिलकर के करना है मेरे पहरे देश्वासियों मैं हमेशा कहता हूं कि हम इतिहास को हमारी संस्कृत को हमारी परंपराओं को बार बार याद करते रहें उससे हमें उर्जा मिलती हैं प्रेडा मिलती हैं इस वर्ष हम सवा सवक्रोड देश्वासी संत रामानुजा चार्यजी की एक हजारवी जेनती मना रहे हैं किसी ने किसी कारणवस हम इतने बंद गए इतने छोटे हो गए कि जदा जदा सताब्दियों तक का ही विचार करते रहें दुनिया के अन्य देश्वां के लिए तो सताब्दी का बड़ा महत्वा होगा लेकिन भारत इतना पुरातन राष्ट हैं कि उसके नसीब में हजार साल और हजार साल से भी पुरानी यादों को मनाने का आउसर हमें मिला है एक हजार साल पहले का समाज कैसा होगा सोच कैसी होगी थोड़ी कलपना तो कीजिए आज भी समाजी गुरूडियों को तोड़कर के निकलना हो तो कितनी दिक्कत होती है एक हजार साल पहले कैसा होता होगा बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि रामानुजाचारी जी ने समाज में जो बुराईयां थी उंच निच का भाव था छूत अचूत का भाव था जातिवाद का भाव था इसके खिलाब बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी थी स्वैम ने अपने आच्रण द्वारा समाज जिनको अच्छूत मांता था उनको गले लगाया था हजार साल पहले उनके मंदिर प्रवेश के लिए उन्होंने अंदोलन किये थे वर मंधिर करवाए थे हम कितने भाग्यवान है कि हर यूग में हमारे समाज की बुराईयों को खत के लिए कि संगठन में शक्ति हैं इस भाव को जगाने के लिए उनसे हम प्रेणा ले भारत सरकार भी कल एक मैई को संत्रामानुजाचारी जी किस मृति में एक स्टेंप रिलीज करने जा रही है मैं संत्रामानुजाचारी जी को आधर पुर्वक नमन करता हूँ स्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ मेरे प्यारे देशवाशियों कल एक मैई का एक और भी महत्वा है दुनिया के कई भागों में उसे स्रमिक दिवस के रुप में भी मनाये जाता है और जब स्रमिक दिवस की बात आती है लेबर की चर्चा होती है लेबरर्स की चर्चा होती है तो मुझे बाबा साब आमबेड कर की याद आना बहुत स्वाभाविक है और बहुत कम लोगों को मालू होगा कि आज स्रमिकों को जो सहुलियते मिली हैं जो आदर मिला है उसके लिए हम बाबा साब के आभारी हैं स्रमिकों के कल्याड के लिए बाबा साब का योगदान अविश्मिरी है आज जब मैं बावा साब की बात करता हूँ संत रामानुजा चारे जी की बात करता हूँ तो बारावी सदी के करनाटक के महाम संत और सामाजिक सुधारक जगद गुरु बस्वेस्वर जी की भी याद आती है कल ही मुझे एक समारों में जाने का अवसर मिला उनके वचनामरुत के संग्रह को लोकारपन का ववसर था बारवी सताब्दी में कंड़ भाषा में उन्होंने श्रम श्रमी उस पर गहन विचार रखे है कंड़ भाषा में उन्होंने कहा था काय कवे कैलास उसका अर्थ होता है आप अपने परिश्रम से ही भगवान शिव के घर कैलास की प्राप्ति कर सकते हैं यानि की कर्म करने से ही स्वर्ग की प्राप्ति होती है दूसरे शब्दों में कहें तो स्रम ही शिव है मैं बार बार स्रमयव जयति की बात करता हूँ डिग्नीटी अप लेबर की बात करता हूँ मुझे बराबार याद है भारतिय मजदूर संग के जनक और चिंतक जिनों ने स्रमिकों के लिए बहुत चिंतन किया ऐसे सिमान दत्वपन जी ठैंगडी कहा करते थे एक तरफ माववाद से प्रेदीट की विचार थी कि दुनिया के मजदूर एक हो जाओ और दत्वपन ठैंगडी कहते थे मजदूरों आओ दुनिया को एक करे एक तरफ कहा जाता था Workers of the World Unite भारतियों चिंतन से निकली हुई विचार धारा को लेकर के दत्तोपन ठेंगडी कहा करते थे Workers Unite the World आज जब समीकों की बात करता हूँ तो दत्तोपन ठेंगडी जी को याद करना भस्वाभाविक है मेरे प्यारे देश वासियों कुछ दिन के बाद हम बुद्ध पुर्णिमा मनाएंगे विश्व भर में भगवान बुद्ध से जुड़े हुई लोग उत्सव मनाते हैं विश्व आज जिन समस्याँ से गुजर रहा है हिंसा युद्ध विनाश्ट लिला सस्त्रों की स्पर्धा जब यह वातावन देखते हैं तो तब बुद्ध के विचार बहुती रिलेवंट लगते हैं और भारत में तो अशोग का जीवन युद्ध से बुद्ध की आत्रा का उत्तम प्रतीक है मेरा सवभाग्य है कि बुद्ध पुर्ण इमाम के इस महान पर्वपर उनाइटेड नेशन्स के द्वारा वेशाक डे मनाये जाता है इस वर्ष यह स्री लंका में हो रहा है इस पवित्र पर्वपर मुझे श्री लंका में भगवान बुद्ध को सद्धा सुमन अर्पित करने का उसर मिलेगा उनकी यादों को ताजा करने का उसर मिलेगा मेरे पहारे देश्वाचियों भारत ने हमेशा सबका साथ सबका विकास इसी मंत्र को लेकरके आगे वढ़ने का प्रयास किया है और जब हम सबका साथ सबका विकास कहते हैं तो वो सिरफ भारत के अंदर ही नहीं वैश्विक परिवेश में भी है का और खास करके हमारे अड़ोस-वढूस देशों के लिए भी हैं हमारे अडोस के देशों का विकास अनिक प्रकल्ब चलते हैं पांच मई को भारत दक्षिन एश्या सेटलाइट लॉंच करेगा इस सेटलाइट की ख्षमता तता इससे जुड़ी सुविधाएं दक्षिन एश्या के आर्थिक तता डेवलोपमेंटल प्राथिक्ताओं को पूरा करने में काफी मदद करेगी चाहे नेश्ट्रल डिसोर्सिज मैपिंग की बात हो टेली मेडिशिन की बात हो एजुकेशन का ख्षेत्र हो या अधिक गहरी आईटी कनेक्टिविटी हो पीपल टू पीपल संपर का पयास हो सौथ एश्या का ये उपग्रा हमारे पूरे ख्षेत्र को आगे बढ़ने में दक्षिनarde एश्या के प्रती हमारी प्रतिवाद्धता का या एक ओपयूक्त उधार है नक्षिनandin एश्याई देशों जोके साओदेश्या से जुरू एट इंवगे हैं वह सब का स्वागत करता हूं शुब कामनाई देता हूं मेरे प्यारे देश्वासियों गर्मी बहुत हैं अपनों को भी समालिए अपने को भी समालिए बहुत पर शुब कामना है धन्यवाद